Hi everyone, नमस्कार, welcome back to my channel Haridwar family vlogs. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे। आज का व्लॉग मैंने शुरू किया है शाम के साढ़े चार का टाइम है। आज शाम से व्लॉग शुरू किया है, सुबह से आज नहीं किया था। कुछ ऐसा था नहीं, रोज़ रोज़ यही एक टाइम का रूटीन तो अच्छा नहीं लगता, तो आज मैंने शाम के टाइम से शुरू किया है। तो आज आपको जैसे हमारा जो भी शाम का इस टाइम से रूटीन होता है वो आपके साथ शेयर करूँगी। तो बस अभी चाय बनाने ही जा रही थी, सोचा पहले मैं बैठ के एक बार वीडियो शुरू कर लूँ, आप लोगों से हाय हेलो कर लूँ, फिर जो है रात तक का चलता रहेगा, जो होगा जैसे होगा। एक क्लिप छोटी सी कल की वीडियो की बची हुई है। कल वीडियो काफ़ी बड़ी हो गई थी जब मैंने आपके साथ अलमीरा शेयर किया था ऑर्गेनाइजेशन अपना, तो एक जो है थोड़ा सा रह गई थी क्लिप। तो अब मैं बनाऊंगी चाय, और जब तक आप वो क्लिप देख लीजिएगा जो मेरी कल की बची हुई है। बहुत बड़ी वीडियो हो जाती है छोटी करते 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 करते, तो बस ऐसे ही रहता है। उस दिन ये वीडियो गई है जो मैंने अलमीरा जो अपनी शेयर किया है कि मैं कैसे ऑर्गेनाइज़ करती हूँ, और ये वीडियो आपको इससे दो दिन बाद मिलेगी, क्योंकि इसके बीच में एक वीडियो बेडशीट का जाएगा। बेडशीट का वीडियो बनाया है, बहुत अच्छी अच्छी बेडशीट आई है, बहुत अच्छा स्टॉक आया है। अगर आपको बेडशीट लेनी है और आपने बेडशीट की वीडियो अभी तक नहीं देखी तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा एक बार। बहुत ही अच्छे अच्छे डिज़ाइन आए हैं, कॉटन में भी और ग्लेस कॉटन में भी। तो चलिए आप जब तक जो है वीडियो एंजॉय कीजिए, और मैं चाय बना लेती हूँ, और फिर शाम को बनेगा आज kadhi pakoda. आज पापा की फरमाइश है, पापा का आदेश हुआ है कि आज कढ़ी बनानी है मेरे ससुर जी का, तो आज kadhi pakoda बनेगा, वो आपके साथ शेयर करूंगी। बहुत दिन हो गए तो कढ़ी की रेसिपी शेयर भी नहीं की है, वैसे तो बहुत बार की है लेकिन अब काफ़ी टाइम से नहीं की है। की थी वेजिटेबल कढ़ी वाली, लेकिन आज बनेगा kadhi pakoda, तो वो शेयर करूँगी। तो चलिए मैं चाय बनाती हूँ, तब तक आप वो क्लिप देखिए। तो देखिए अब मैं जो है दूसरे रूम में आ गई हूँ। अपने जो बेडरूम हम आजकल यूज़ कर रहे हैं, दोनों बेडरूम है, वो हम समर में यूज़ करते हैं और ये हम विंटर में करते हैं। तो यहाँ पे रखती हूँ अपना सारा जो है वुलन का स्टोर करके, और थोड़ा सा ऊपर चढ़ना पड़ेगा। तो देखिए ये बक्सा है, जैसे पहले बक्से आते थे ना, तो वो वाला है ये, और ये भी मेरी शादी का ही है, पहले शादी में ये दिए जाते थे। तो इसमें मैंने अपने सारे सूट गरम जो मैं पहनती हूँ विंटर में, और अपनी कुर्तियाँ जितनी आती हैं इसके अंदर कर देती हूँ। स्वेटर वगैरह यहाँ मेरा कुछ भी नहीं है। और इधर आपको दो सूटकेस नज़र आ रहे होंगे, देखिए ये वाले, एक नीचे है एक ये है।
इनमें जो हैं, इनका है बच्चों का, पतिदेव की जैकेट वैकेट एक आध, सारे इसमें नहीं आते हैं, लेकिन जितना इनमें आता है इतना मैं इसमें करती हूँ। और ये भी हमारा चौड़ा बहुत है मतलब इसका व्रत काफ़ी है, गहराई भी काफ़ी है, लेकिन जो है ऊंचाई नहीं है इसकी, छोटा ही ये हमारा सेक्शन है अलमीरा का। और जो आगे आपको इतना जो है ये टीला नज़र आ रहा होगा, ये है हमारा जो बहुत ज़्यादा गर्मी में कपड़े यूज़ होते हैं, जो इनके अंदर मैं विंटर में रख देती हूँ और जो है विंटर का निकाल लेती हूँ और विंटर में इसको रख देती हूँ। तो अब क्या हुआ, विन उनको फिर से खाली किया, इनको मैंने यहाँ पे लगा दिया और वहाँ पे मैंने उनमें विंटर का अपना रख दिया है। इनमें से कुछ कपड़े यूज़ करेंगे, कुछ हमें हटाने हैं जो अभी सारे ऐसे ही रखे हुए हैं, क्योंकि कुछ इनकी शर्ट पैंट हैं जो पुरानी हो चुकी हैं, नहीं यूज़ करेंगे, और कुछ बच्चों के छोटे हो चुके हैं टी शर्ट शर्ट बहुत सारे ऐसे हैं जो इनमें से हटाने हैं। लेकिन अभी इतना टाइम नहीं था, मैंने सारे ऐसे ही रख दिए हैं। और किसी को देते भी हैं तो बहुत अच्छे से वॉश किए हुए, प्रेस किए हुए मैं कपड़े देती हूँ। तो देखिए कितने अच्छे से मैंने ये रखे हुए हैं, इनमें से निकाल दूँगी। जो यूज़ करने हैं वो हम यूज़ कर लेंगे, बाकी किसी को दे देंगे। यहाँ पे मेरा ड्रायर रखा हुआ है, ये मैं यहाँ पे सामने ही रखती हूँ, बस इसमें कुछ ज़्यादा जो है नहीं है। छोटा मोटा आइटम यहाँ पे कुछ रखा हुआ है पॉलीथीन में, बाकी ये इसमें भी आपको पूरे में जो है टाइल्स मिलेंगी। टाइल्स मैंने हर अलमीरा में लगवाई हैं। और ये टी शर्ट भी बच्चों की इसलिए है क्योंकि अभी बच्चे फुल पहन रहे हैं, तो ये हाफ टी शर्ट वगैरह हैं, सब हाफ कपड़े रखे हैं यहाँ पे, इनकी कहीं अभी जगह नहीं है। और जो ये अलमीरा है ये हम डेली यूज़ नहीं करते हैं, तो ये हमारा स्टोर टाइप ही है पूरा, ऊपर से नीचे तक। इस नीचे वाले में हमारे जो है बहुत सारे आइटम होते हैं, जिसमें मेरा बड़ा बक्सा है, जिसमें मैं बिस्तर वगैरह भी जो है स्टोर करके रखती हूँ। तो कुछ ऐसे रखती हूँ सारे कपड़े, देखिए बस ये ये इतना सा है। और यहाँ पे भी ऊपर से नीचे तक है, ये ऊपर स्टोर टाइप ही है, बहुत बड़ा सा है। यहाँ पे भी बहुत सारा सामान है और ये हमारा छोटा सा है, देखिए इतना ही है, देखिए ये इतना ही है बस, इसमें बहुत सारा सामान फिर भी आ जाता है। और ये नीचे बड़ा है काफ़ी। और इसके साइड में ही हमने ये अपनी फ़ोटो लगाई थी उस दिन। तो ये हमारा ये वाला रूम हो गया। यहाँ आपको बच्चा पार्टी नज़र आएगी। देखिए दोनों भाई फ़िलहाल फ्री हैं। अभी अभी श्रेय ने अपना जो है काम ख़त्म किया है पढ़ाई लिखाई का और फ्री है थोड़ा सा टाइम। और बोर्ड आप देख सकते हैं, फ़ोन साथ में ही जो है चार्ज हो रहा है। और लैपटॉप पे बच्चे बहुत कम काम करते हैं, फ़ोन में ज़्यादा करते हैं। तो चलिए तो चाय वाय हो गई है और अब मैं आपको थोड़ा सा जो है गार्डन का टूर करा देती हूँ। गार्डन में अभी कुछ है नहीं। आप लोग बोलते हो इतनी सारी जगह है, ये कर लो वो कर लो, तो इतनी जगह नहीं है, बहुत ही थोड़ी सी जगह है, ये ऐसे ही दिखती है। हाँ, बस धनिया, मेथी, पालक वगैरह इतने के लायक ही है। पुदीना पुदीना मैंने अभी लगाया नहीं है और धनिया उग गया है, पालक भी बोया था। अब गर्मी का सीज़न आ रहा है और मैंने पालक बोया है, सर्दियों में हुआ ही नहीं, उगा ही नहीं था कुछ भी। और अब देखिए मैं आपको दिखाती हूँ धनिया कैसा उगा हुआ है। यहाँ पे ना ये बड़े पेड़ हो रखे हैं, ये जो बड़े पेड़ हो रहे हैं ना, जैसे ये आम हो गया, एक अमरूद का पेड़ है, एक गुड़हल का है, तो ये जो बीज वगैरह डालती हूँ ना, वो छोटे जैसे खेती टाइप हो गया, तो ये होने नहीं देते। जो ज़मीन की पावर है ना, ज़्यादातर इन बड़े पेड़ों ने ले ली और इतना खाद मिट्टी, इतना कोई जो है ध्यान वगैरह देते नहीं है। और कुछ यहाँ की मिट्टी हमारे यहाँ की ऐसी है, इसमें ज़्यादा कुछ होता नहीं है, दीमक वाली मिट्टी है, इसमें दीमक ज़्यादा रहती है। तो चलिए अब मैं आपको ना थोड़ा सा धनिया दिखाती हूँ। तो देखिए धनिया अच्छे से उग गया है, बहुत अच्छा धनिया उगा है इस बार, क्योंकि सीजन थोड़ा सा धूप का हो गया, अब धूप आने लगी यहाँ पे। बस इतने में ही धनिया बोया था इधर इधर, आम से, आम की जो जड़ है ना, देखिए ये आम की जड़ है, इधर ही बोया था और ये सारा जो है बीज अच्छे से धनिया के निकल गए, सारे छोटे छोटे प्लांट्स आपको दिखाई दे रहे होंगे, बहुत अच्छा निकला है। देखिए ये आम हो गया, इतना मोटा इसकी जड़ हो रही है, ये यहाँ पे गुलाब की जड़ हो गई। और ये मेरे जो अंदर प्लांट्स रखे थे, अभी अभी स्प्रे किया अंश ने, तो ये वो हो गए। एक देखिए ये हो गया अमरूद, और ये देखिए ये हो गया गुड़हल का यहाँ पे। तो इसलिए ये जो ज़मीन की ज़्यादा ताकत है ना, इन शायद इन पेड़ों ने ले ली बड़े वालों ने। और धनिया अभी ख़त्म ही नहीं हो रहा, तोड़ती भी हूँ मैं। देखिए यहाँ से तो बहुत सारा निकाल लिया, बहुत बड़ा हो गया। ये जगह अभी खाली पड़ी ये वाली, इसमें पुदीना लगाना है, तो पुदीना आएगा जब किसी को टाइम होगा तो तब लगेगा। और यहाँ देखिए, यहाँ पे आपको दिखाई देगा ये है पालक, तो पालक भी अच्छे से ग्रो हुआ है, बहुत अच्छे से। देखिए सारे बीज निकले हैं पालक के, जितने बीज डाले थे श्रेय ने बोया था ये। देखिए देखिए सर्दी में बिल्कुल भी पालक नहीं यहाँ पे आया था, सारा बीज बेकार हो गया था क्योंकि धूप नहीं आती। और अब थोड़ी थोड़ी धूप आने लगी तो सारा पालक जो है अच्छे से जम गया। हम जम गया बोलते हैं, उग गया जो भी, तो ऐसे हो गया। अब देखते हैं होगा इन दिनों की नहीं, इन दिनों पालक होता नहीं है। तो यहाँ से देखिए इनमें छोटे जो ये गमले रखे हुए हैं छोटे छोटे तो इनमें भी मैंने बीज बोए हैं, एक फूल के बीज बोए थे, देखती हूँ होंगे या नहीं होंगे। तो गुलाब पे कलियाँ आने लगी हैं अच्छी अच्छी देखिए तो गुलाब पे कलियाँ आने लगी, इसको मैं इसलिए नहीं कट किया। ये बोल रहे थे कि अच्छे से काट दे गुलाब को, मैंने अच्छे से कैसे काट दूँ? देखियो कितनी सारी जो है नई ब्रांच, जितना भी ये रेड रेड है सब नई ब्रांच है। तो सब पे देखिए एक कली एरी, एक कली एरी, इस तरह से कलियाँ जो है आनी शुरू होगी। बहुत सारे एक बार फिर फूल देगा अब इतना सारा, तो इसलिए नहीं मैंने इसको काटा था। एक ये प्लांट्स गमले में ऊपर ख़राब हो गया था तो इसको मैंने ऊपर से काट दिया। अब देखती हूँ ये भी जो है नीचे से फूटेगा अच्छे से या नहीं फूटेगा। तो करती तो रहती हूँ मैं जितना टाइम मिलता है, लेकिन इतनी जगह नहीं है मेरे यहाँ की, मिट्टी अच्छी नहीं है, दीमक वाली मिट्टी है, ये किसी भी चीज़ को ना पनपने नहीं देती। और चलिए अब हम चलते हैं ऊपर दो मिनट के लिए। अंश गया है स्प्रे करने के लिए। जो नए प्लांट्स लगाए थे तो उन पे इस टाइम स्प्रे कर देता है क्योंकि वो धूप में मुरझा सी जाते हैं। तो चलिए मैंने आपको दिखाया भी नहीं है तो दिखाती हूँ। देखिए यहाँ से अंश ने शुरू कर दिया अपना काम। देखिए ये वाला प्लांट उस दिन लेके आए थे, बहुत सारे फूल हैं इसके ऊपर, लेकिन बस यही है कि देखते हैं कितना चलता है। नहीं नहीं है तो इसके ऊपर कलियां जो निकलेंगे फूल। तो धूप हो रखी थी, अब धूप ख़त्म हो गई है। धूप में तो स्प्रे वगैरह पानी का करना नहीं चाहिए, पानी का ही कर रहा है, लेकिन अब बिल्कुल शाम का टाइम हो गया है। एक ये लिया था प्लांट उस दिन लगाया था मतलब, और ये वाला पहला ही है तो इस पर अभी आ
ये भी बढ़ गया स्प्रे करने से।
<laughs> ये वाला पहला ही है, लेकिन इस पे ना देखिए नए नए फूल आ रहे हैं, अभी आ रहे हैं। तो इसको हटाया नहीं था मैंने अभी, तो ये तो ठीक है। तो चलिए अब चलते हैं ऊपर। बहुत हवा का मौसम हो रहा है आजकल, काफ़ी हवा चलती है। गुलाब पे अभी कोई जो है यहाँ पे ब्रांच नहीं आई। उस दिन किया था श्रेय ने इसको कटिंग, कटिंग करने के बाद ना देखिए निकलनी तो शुरू हुई थोड़ी थोड़ी इस पे, नीचे वाला बहुत जल्दी ग्रो हुआ। तो एक ये प्लांट था और इसके ऊपर एक कली आने वाली है, मतलब फूल खिलने वाला है, खिला हुआ था और इसका तो सूख भी गया। इस पे नई नई जो है नीचे कली आ रही हैं। आजकल अच्छे नहीं आ रहे प्लांट
कली सब पे थी।
तो इस पे भी ये जो सारी हैं ये नई नई खिलेंगी। एक ये वाला था, इसी तरह के आ रहे हैं अभी, और बाकी सब पुराने हैं। ये है मेरा नींबू का पेड़, ये मैंने जो है गमले में नींबू का पेड़ लगा रखा है, लेकिन लगता नहीं है होगा क्योंकि ये पीला पड़ चुका है। इसका प्लांटर है भी काफ़ी बड़ा, लेकिन फिर भी ये पीला पड़ गया देखो, क्योंकि बड़ी जड़ हो गई है इसकी, काफ़ी मोटी। दो पेड़ हैं ये, एक ये वाइट वाला गुलाब है वो, ये भी निकल रही है, इसमें भी ब्रांच नई नई देखते हैं कलियां कब आती हैं। तो एक ये ख़राब हो गया है देखिए, ये भी पहले वाला था, ये वाला भी, इस पे नीचे फूल आ रहे हैं जो नई नई निकल रही है ना छोटी छोटी इसमें।
तो इस पर नीचे तो फूल आ रहे, ऊपर से मैंने कट कर दिया। देखते हैं ऊपर तक आती है या नहीं आती है। तो ये वाली। आजकल ऐसे ही प्लांट आ रखे कोई ज़्यादा सीज़न वाले आ नहीं रहे अब अच्छे, अब आएँगे आ, आगे आगे ना जो गेंदे वगैरह हैं। देखिए इसके ऊपर भी इतने सारे फूल थे लेकिन बस यही थे इस तरह के। और ये मेरा मोगरा है यहाँ पे बहुत सारे फूल दिए हैं इसने पहले लेकिन अब हल्का हल्का जो है शुरू हो गया है चलना अब सर्दी के बाद।
फेंक दिया। जिस जिस पे
तो उन भैया ने बोला है कि सारे मोगरा ऐसे ही हो रखे हैं तो मैं दूसरा मंगवा रही थी लेकिन उन्होंने बोला कि यही हो जाएगा ठीक से। पीला पीला हो रहे हैं सारे पत्ते। एक ये मैंने यहाँ पे सदाबहार लगाया था उखाड़ के दूसरी जगह से घर पे से ही तो घर में ही उगे रहते हैं बहुत ज़्यादा। तो इसकी कुछ पत्तियाँ पीली हो गई, हो जाएगा धीरे धीरे। सूरज बिल्कुल छिप चुका है और शाम का टाइम है पूरा। अब मैं नीचे चलूँगी, पूजा का टाइम हो गया है। तो देखिए, ये पीछे का है हमारे घर के और ये है हमारे घर के इधर साइड का। तो इस तरह से अच्छा लगता है इस टाइम ठंडी ठंडी हवा है और अंश चल दिया है नीचे। तो बस सब मैं भी नीचे चलती हूँ और फिर पूजा का टाइम हो रहा है, पूजा करते हैं, फिर अपना खाने वाने का देखते हैं। तो चलिए अब चलते हैं नीचे। अब कनेर पर अच्छे अच्छे आएँगे फूल देखो, मतलब नई नई जो ये निकली ना सारी,
कबूतरी।
तो ये नई नई निकली इनमें सब में जो है कलियाँ आएँगी नई नई। अब कहाँ बैठी है कबूतरी? बैठी है
शटर के ऊपर।
कहाँ बैठी? कुछ भी नहीं आता। ये देखिए जो हमारी शॉप का शटर है ना, तो उसके ऊपर ये कबूतर रहते हैं। अब पता नहीं कोई कहता है अच्छे होते हैं, कोई कहता है जैसे भी हो। तो देखिए यहीं पे रहती है ये, आपको दिखाई दे रही है ना ये कबूतरी कबूतर जो भी होगा। तो यहाँ रहते तो बहुत सारे हैं, लेकिन एक तो परमानेंट ही बैठी है यहीं पे। तो पता नहीं कैसे रहते हैं, लेकिन ये बैठते हैं, इनको हटा नहीं सकते, कैसे हटा दें क्योंकि शटर है तो ये तो परमानेंट बैठते हैं उसी दिन से।
तो पूजा मेरी हो गई है और उसके बाद अब मैं कर रही हूँ तैयारी यहाँ पे कढ़ी बनाने की। तो आज दही से कढ़ी बनाने वाली हूँ। दही को फेंट लिया है और उसमें बेसन अच्छे से मिक्स कर लिया है। और ये प्याज चॉपर में चॉप करके रख ली है, प्याज और लहसुन। तो लहसुन भी फ्रेश ही डालने वाली हूँ। और अब मैंने कढ़ाई चढ़ाई है, उसमें डाल लिया है सरसों का तेल। सरसों के तेल में कढ़ी ज़्यादा अच्छी बनती है, हमेशा सरसों के तेल में ही कढ़ी बनाती हूँ। जो सरसों के तेल की कढ़ी का तड़का होता है ना, तो बात ही कुछ और होती है, रिफाइंड वगैरह में अच्छा नहीं लगता। तेल अच्छे से गर्म किया है, फिर उसमें डाल दी है एक चम्मच मेथी, थोड़ा सा जीरा और सूखी लाल मिर्च, थोड़ा सा हींग। लाल मिर्च बहुत अच्छी लगती हैं इस तरह से कढ़ी में। अगर आप ऊपर से तड़का लगाते हैं तो बाद में भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं ऊपर से तड़का नहीं लगाऊंगी, पहले ही लगा रही हूँ। और फिर मैंने इसमें डाल दी है प्याज और लहसुन, थोड़ा सा मेथी होने के बाद।
और बस अब इसको थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लूँगी। वैसे ज़्यादातर मैं मट्ठे की बनाती हूँ कढ़ी, क्योंकि जो घर में मट्ठा बना लेती हूँ, मलाई का उससे बना लेती हूँ, लेकिन इस बार नहीं बनाई थी तो आज पापा का मन हुआ तो दही से बना रही हूँ। और प्याज थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो गया है, अब मैं इसमें डाल रही हूँ सूखे मसाले, धनिया पाउडर डाला है एक चम्मच, हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर दोनों डाल दिए हैं, तीखी वाली भी डाल दी है और पाउडर भी, क्योंकि कढ़ी में थोड़ा सा ना तीखा अच्छा लगता है, चटपटी सी कढ़ी अच्छी लगती है। और फिर डाल दिया है इसमें बेसन और दही का घोल और साथ में ही ऐड कर दिया है पानी। दही में करीब तीन से चार गुना पानी डल जाता है। वैसे मैं दही की ज़्यादा बनाती नहीं हूँ, मैं हमेशा मट्ठे की ही बनाती हूँ। कढ़ी मट्ठे की ज़्यादा टेस्टी लगती है, लेकिन आज पापा का मन था तो मैंने दही से ही बना दी। और बस अब इसको लगातार चलाना है जब तक इसमें बॉईल नहीं आ जाता, नहीं तो कढ़ी फटने का डर रहता है, फट जाती है। डर क्या रहता है, फट ही जाती है अगर हम कढ़ी को चलाते नहीं हैं, क्योंकि नीचे आँच होती है और फिर कढ़ी फटने लगती है, तो उसको एक साथ ही चलाना पड़ता है, मतलब बीच में रोकते नहीं हैं जब तक इसमें बॉयल नहीं आ जाता। और देखिए बॉयल आ गया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी नमक टेस्ट के हिसाब से, नमक अभी तक मैंने नहीं डाला था। और kadhi pakoda बना रही हूँ तो पकोड़ा मैं बाद में बनाऊँगी। कढ़ी में बॉयल आ गया है, इसको पकने के लिए छोड़ दूँगी एक साइड, और गरम मसाला भी साथ में ही डाल दूँगी, क्योंकि फिर कढ़ी थिक हो जाती है तो उसमें अच्छे से मिक्स नहीं होता कई बार, या फिर हमको पानी में घोल के डालना पड़ता है। तो मसाला अभी कढ़ी पतली है तो थोड़ा सा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसको कवर कर दूँगी और मीडियम आंच पे इसको छोड़ दूँगी पकने के लिए। और यहाँ पे तैयारी कर लेती हूँ मैं पकोड़े की। बेसन का ही पकौड़ा बना रही हूँ, कोई आलू वगैरह नहीं डालूँगी। तो यहाँ पे मैंने बेसन लिया है एक कप के करीब, नमक डाल दिया है, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला, बाकी इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है। और बस अच्छे से पानी डाल के इसका मैं यहाँ पे बैटर तैयार कर लूँगी। ये थोड़ा थोड़ा पानी डालना है, बस लम्स ना रह जाएं, अच्छा सा जो है ये हमें घोल तैयार कर लेना है। मैं थोड़ा सा पानी और डाल रही हूँ क्योंकि मैं जो कढ़ी के पकोड़े हैं वो पतले बेसन के बनाती हूँ, पतले के फूलते हैं। अगर हम ज़्यादा थिक बेसन लेते हैं तो वो पकोड़े इतने फूलते नहीं हैं। और बाकी बेसन के ऊपर भी डिपेंड करता है कि बेसन हमारा कैसा है। और आज का बेसन मेरा कुछ अलग था, ये चक्की वाला बेसन था, जो चक्की से बेसन आता है ना पिसा हुआ, पैकेट वाला नहीं था। ज़्यादातर पैकेट वाला बेसन अच्छा रहता है, तो ये पापा लेके आए थे चक्की से, तो ये ज़्यादा बारीक था। तो इसकी जो है सेप आप देख सकते हैं, पकोड़े जैसी एक भी सेप इसकी नहीं आई है kadhi pakoda वाली, लेकिन कोई बात नहीं, थोड़ा सा मैंने पतला कर लिया था, उससे अच्छे से फूल जाते हैं और फिर सॉफ्ट बनते हैं। सेप की तो चलिए कोई बात नहीं, कैसे भी हैं पकोड़े होने चाहिए, टेस्ट तो पकोड़े का ही आएगा, लेकिन सेप बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनी थी।
तो मीडियम आंच पे इनको मैंने सेक लिया है। बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं करनी है, नहीं तो फिर अंदर से ना बिल्कुल कच्चे कच्चे रह जाते हैं और बाहर से सिक जाते हैं। तो यहाँ पे कढ़ी मैंने बीच में एक बार चला दी थी, चेक कर लिया था कढ़ी को, बहुत ही अच्छी सी कढ़ी बन रही है। देखिए पक पक के, और कढ़ी का नाम ही पकना है, कढ़ना है। तो जितनी भी कढ़ी हम कढ़ा लेते हैं ना, उतनी कढ़ी में टेस्ट पड़ता है, एक खट्टापन आता है, बहुत ही टेस्टी कढ़ी बनती है। तो कढ़ी बन के हो गई है तैयार। अब मैं इसमें पकौड़े डाल दूंगी और बस पकौड़े के बाद एक ही बॉयल लगाना है, बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाना है, जिससे कि थोड़ा सा पकौड़े के अंदर भी कढ़ी का फ्लेवर आ जाए। बहुत ज़्यादा देर बिल्कुल भी नहीं पकाऊंगी, अच्छे से मिक्स कर दिया है और बस एक मिनट के लिए इसको कवर कर दूंगी। गैस ऑन ही रखूँगी लेकिन सिम पे करके। और उधर मैंने चावल रख दिए थे इंडक्शन के ऊपर, तो चावल भी मेरे साथ साथ बन गए हैं। और ये देखिए कढ़ी हमारी हो गई है तैयार बन के, बहुत ही सॉफ्ट पकौड़े बन गए हैं, फूल गए हैं अच्छे से। देखिए तो कढ़ी तैयार हो गई है। आप चाहें तो इसके ऊपर तड़का लगा सकते हैं लाल मिर्च का, कलर वाली जो लाल मिर्च होती है, कश्मीरी लाल मिर्च, और ज़्यादा सुंदर लगती है देखने में, टेस्टी भी लगती है। बाकी इसमें कोई कमी नहीं थी। तो चावल इंडक्शन पे बन गई, इधर मेरी कढ़ी बन गई, एक पे मैंने पकौड़े बना लिए, एक पे कढ़ी पक गई। तो बहुत ही जल्दी से ये खाना बन जाता है देखिए। और प्लेट मैंने दोनों तरह की लगा दी है, तो ये रोटी लेंगे तो इनकी प्लेट भी लगा दी है। हालांकि चावल मैंने ज़्यादा डाल दिए हैं, लेकिन ये चावल हम दोनों खाएंगे, आधे ये ले लेंगे और आधे मैं मैं भी थोड़े से चावल लेती हूँ और ये भी थोड़े से लेते हैं। तो इनकी मैंने मिक्स फ्लावर की रोटी बना दी है और kadhi pakoda और बच्चों की कढ़ी चावल की प्लेट लगा दी है। और आज हम खाना जो है बहुत लेट खा रहे हैं, क्योंकि ये आज लेट आए हैं, पापा को खाना बहुत पहले खिला दिया था। तो बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आपको कढ़ी की रेसिपी, बहुत ही टेस्टी कढ़ी बनी है।
हाँ जी, काम ख़त्म हो गया है और टाइम साढ़े दस हो रहे हैं, साढ़े दस से भी थोड़ा सा ज़्यादा ही हो रहा है, दो चार मिनट। तो इतना टाइम हो रहा है, आज काफ़ी लेट हो गया। ये लेट आए हैं ऑफिस से बहुत ज़्यादा, मीटिंग वगैरह थी इनकी कुछ, तो बहुत लेट आए हैं। कल भी लेट आए थे, आज भी लेट आए हैं, तो दो दिन बहुत लेट हुआ है। बस फिर हमने खाना खाया और फिर बर्तन वर्तन काफ़ी लेट हो गया, थोड़ी देर बातें वगैरह की और मैं लगी हुई थी थोड़ी देर फ़ोन में, अपना काम कर रही थी। तो बस ये टाइम हो गया है। और यहाँ पे मेरे एक कमेंट याद आया है, तो उसका मैं आंसर करूँ कि जो है मेरी sister in लॉ को लेके कमेंट आते हैं, तो उन्होंने बोला है कि जो है sister in लॉ को नहीं दिखाती हो और ना ही उन, उनके पास आप बैठते हो। तो देखिए, मैं उनके पास बैठती नहीं हूँ, ये आपको कैसे पता होगा? और आपको उनकी हालत का शायद नहीं पता है।
जो मेरे डेली के व्यूवर्स हैं उनको पता है, डेली देखते हैं मुझे, वो समझते हैं इस बात को, अच्छे से समझते हैं। तो शायद आप नए होंगे चैनल पे या तो अभी वीडियो देखनी शुरू करी होंगी, पहले से मुझे फॉलो नहीं कर रहे होंगे। मैंने उनको वीडियो में कितनी बार दिखा भी लिया है, तो वे ऐसी नहीं है कि मैं रोज़ उनको वीडियो में दिखाऊं या फिर वे मेरे काम में इन्वॉल्व होती हैं। नहीं, उनको काम वाम करना नहीं आता है। और अब तो जब से उनका पैर टूटा था, फ्रैक्चर हुआ था, ऑपरेशन हुआ था, तब से तो वो अच्छे से चल नहीं पाती हैं। तो वो घूमती फिरती नहीं है इतना कि वो मेरे पास आके बैठे या घर में टहले, नहीं, वो अप ज़्यादातर अपने रूम में रहती हैं, अपने बिस्तर पर रहती हैं, इतना ज़्यादा नहीं चल फिर पाती हैं वो। तो फिर वीडियो में कैसे आएंगी ये बताओ। हाँ, अगर दूसरा बंदा घर में है, मैं समझती हूँ, आप समझते होंगे कि नॉर्मल इंसान है, दूसरा बंदा कोई साथ में होता है, जैसे घर में लेडीज़ दो हैं तो दोनों किचन में काम करती हैं, तो लेडीज़ घर में दो हैं, मेरी ननंद है, लेकिन बस नाम के लिए मेरी ननंद है कि हाँ मेरे घर में मेरी ननंद है, तो काम वगैरह नहीं आता है उन्हें करना और वो किचन वगैरह में नहीं आती हैं। बस आती हैं तो इतना कि अपने बर्तन रखने आती हैं, खाना खा के बर्तन रख देती हैं, बस इतना काम करती हैं। तो प्लीज़ समझने की कोशिश करें। तो वो इस हालत में है नहीं और अब तो बिल्कुल भी नहीं है। अब तो सिर्फ थोड़ा सा टहलती हैं बाहर दो चार मिनट के लिए ही, उन उनसे ज़्यादा चला फिरा नहीं जाता है। तो इसलिए मैं उनको वीडियो में नहीं लेकर आती और रोज़ रोज़ अच्छा नहीं लगता है मुझे ये बात बोलना, तो इसलिए तो प्लीज़ आप समझिए कि मेरे घर में <laughs> लेडीज़ मैं ही हूँ, बस इतना समझ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए, मेरे बात ये ध्यान आई, मैंने चलिए आपको अच्छे से जो है इसका आंसर यहाँ दे देती हूँ। तो चलिए बस अब एंड करते हैं और सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर अभी तक नहीं किया है, चैनल पे नए हैं प्लीज़ प्लीज़ लाइक कर दिया करो। मिलूँगी कल आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching and good night.